हाय एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ बेसन के ढोकले की रेसिपी। ऑलरेडी मैं डाल चुकी हूँ बेसन ढोकला और आप लोगों ने बहुत ज़्यादा उसे पसंद किया था। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। आज मैं फिर से इसलिए लेकर आई हूँ क्योंकि उस वीडियो में मेरे इतनी सारी कंप्लेंट्स आ रही थी कि मैम हमारा ढोकला नहीं बना। बहुत सारे अच्छे कमेंट्स भी आए कि मैम हमारे ढोकला बहुत ही अच्छा बना, बिल्कुल मार्केट जैसा, पर कुछ लोगों से नहीं बना। तो जिन लोगों से नहीं बनता है वो कहते हैं कि रेसिपी ख़राब है। तो आज मैं फिर से एक दूसरा तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिससे आपका जो ढोकला है वो हंड्रेड परसेंट जालीदार बनेगा।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा geetakinnu recipes में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आई हूँ। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगी।
तो यहाँ पे सबसे पहले हम स्टीमर बनाएंगे। उसके लिए मैंने कढ़ाई रखी है गैस पे। इसमें मैं डाल दूँगी दो गिलास पानी। पानी की क्वांटिटी कम नहीं होनी चाहिए क्योंकि ढोकला जब हम बनाते हैं तो पानी सूख जाता है कई बार, तो पानी अच्छी क्वांटिटी में डालें। एक स्टैंड लगा दें इस तरह से और ढककर मीडियम फ्लेम पे उबलने के लिए रख दें। अब यहाँ पे एक बाउल लिया है, उसके ऊपर मैंने एक छन्नी ली है। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक कप बेसन। ये करीब 200 ग्राम के करीब है और ये बारीक वाला बेसन है, आप मोटा बारीक कोई सा भी ले सकते हैं। इसे मैं इस तरह से छान लूँगी। छानने का छान मैं इसलिए रही हूँ क्योंकि इससे क्या होता है, बहुत सारी एयर आ जाती है बेसन के अंदर और उससे जो ढोकला है वो काफ़ी हल्का और फ्लफ़ी बनता है। तो जिन लोगों से नहीं बनता है इस तरह से छान लीजिएगा। एक टेबलस्पून मैं इसमें ऑयल डाल रही हूँ। ये कनोला ऑयल है, आप रिफाइंड डाल सकते हैं, मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल भी डाल सकते हैं। दो टेबलस्पून मैं यहाँ पे चीनी ऐड कर रही हूँ। जो घर के चम्मच होते हैं दो चम्मच उससे चीनी डाल दीजिएगा अगर आपके पास टेबल स्पून नहीं है। एक छोटी चम्मच यानी वन टीस्पून यहाँ पे मैं सिट्रिक एसिड डाल रही हूँ, जिसे नींबू के फूल भी बोला जाता है। आपको परचून की दुकान पे ईजिली मिल जाएगा। एक टीस्पून यहाँ पे नमक ऐड कर देंगे। और जो लोग सिट्रिक एसिड नहीं डालना चाहते, इनके पास नहीं है, तो वो दो टेबलस्पून नींबू का रस ऐड कर दीजिएगा। अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करूँगी। हमें एक थोड़ा सा पोरिंग कंसिस्टेंसी का बैटर तैयार करना है। और बहुत सारे लोगों की कंप्लेंट आती है कि मैम हमारा जो ढोकला है वो लाल पड़ जाता है। तो उसके लिए या तो आप इस ढोकले में जो हल्दी है वो एक चुटकी डालें, या फिर हल्दी स्किप कर दें, हल्दी ना डालें, या फिर मेरी तरह यहाँ पर येलो फूड कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक या दो ड्रॉप आपको डालनी है, ज़्यादा नहीं डालनी है। तो तीनों में से आप कुछ भी कर सकते हैं। बहुत बार क्या होता है, आप लोग हल्दी ज़्यादा कर देते हैं तो इससे जो ढोकला है वो लाल पड़ जाता है। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका ढोकला लाल हो जाता है तो या तो ना डालें या फिर उसकी जगह फूड कलर डाल सकते हैं एक दो ड्रॉप, या फिर चुटकी भर हल्दी डालें। चुटकी भर से ज़्यादा हल्दी कभी ना डालें।
तो ये हमारा बैटर रेडी हो गया कुछ इस तरह का पोरिंग कंसिस्टेंसी का, यानी कि जब मैं इसे गिरा रही हूँ तो बहुत ही आसानी से गिर रहा है। तो इस तरह का बैटर हमें तैयार करना है। इसे मैं ढक कर रख देती हूँ। अब यहाँ पे मैंने एक बेकिंग टिन ले लिया है। अगर आपके पास बेकिंग टिन ना हो तो कोई भी आप स्टील का टिफ़िन ले सकते हैं या कोई भगोना ले सकते हैं छोटा सा, और उसे इस तरह से ऑयल से ग्रीस कर लीजिए जिससे कि ढोकला बहुत ही आसानी से निकल जाता है। इसे मैं साइड में रख देती हूँ। अब ये जो बैटर है हमारा सेट हो चुका है। इसमें मैं डालने वाली हूँ इनो। वैसे तो मैं एक इनो का पाउच इसमें डालती हूँ, पर जिन लोगों का ढोकला नहीं फूलता है वो इसमें दो पाउच डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दो पाउच डाल के दिखाऊंगी और आज हम दो पाउच इनो डाल के ही ढोकला बनाने वाले हैं। तो ये गारंटीड रेसिपी है। जिन लोगों का ढोकला नहीं फूलता है, जब वो दो पाउच इनो डालेंगे तो उनका जो ढोकला है बहुत ज़्यादा जालीदार बनेगा। इसके ऊपर मैं हल्का सा पानी डाल दूंगी। इससे क्या होगा, जो इनो है बहुत अच्छे से घुल जाता है। कई बार कंप्लेंट आती है कि मैम ढोकला कहीं से फूल गया, कहीं से नहीं फूला। इसका मतलब आपने जो इनो मिक्स किया है वो अच्छे से नहीं किया है पूरे बैटर में। इसे अच्छे से मिक्स करना है ताकि ये हर जगह मिक्स हो जाए। और फटाफट से इसको आपको बेकिंग टिन में शिफ्ट कर देना है और उसके बाद हम इसे स्टीमर में रख देंगे। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है, हल्का सा मैं इसे बराबर कर दूँगी और इसे मैं रख देती हूँ फटाफट से स्टीमर में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी तेज़ भाप निकल रही है। तो इस तरह से तेज़ भाप में ही इसे हमें पंद्रह मिनट तक पकाना है। गैस को मीडियम पे रखिएगा। तब तक हम तड़का तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे एक टीस्पून मैं तेल ले रही हूँ। अब इसमें मैं हाफ़ टी स्पून सरसों के दाने या फिर राई डालूंगी और पांच हरी मिर्च डालूंगी बीच में से कटी हुई। और थोड़ा सा मैं यहाँ कड़ी पत्ता डाल रही हूँ। अगर आपके पास कड़ी पत्ता ना हो तो आप इसमें हरा धनिया भी ऐड कर सकते हैं बारीक काट के। अब यहाँ पे एक गिलास पानी मैं ऐड करूँगी इसके अंदर। तो एक से सवा गिलास के करीब मैं पानी ऐड कर रही हूँ। आपको जितनी रिक्वायरमेंट हो आप उसके हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं। दो टेबलस्पून मैं यहाँ पे चीनी ऐड करूँगी और एक टीस्पून नमक ऐड करूँगी। साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी एक टीस्पून सिट्रिक एसिड। अगर आपके पास सिट्रिक एसिड नहीं है तो आप इसमें नींबू का रस ऐड कर सकते हैं, एक टेबलस्पून। अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस को हाई पे रखेंगे। बस इसे हमें एक बॉयल देना है। जैसे बॉयल आ जाएगा उसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे।
तब तक यहाँ पे ढोकला चेक कर लेते हैं। पंद्रह मिनट हो चुके हैं। इस तरह से टूथपिक या चाकू लेंगे, अंदर डालेंगे तो यहाँ पे ये देखिए हल्का सा बैटर लगा हुआ आ रहा है, पर अगर हम बैटर को चेक करें तो ये पका हुआ है, गीला बैटर, कच्चा बैटर नहीं आ रहा है। अगर गीला या कच्चा बैटर आता तो ये अंदर से कच्चा होता है। ये देखिए ये एकदम अच्छे से फूल चुका है और काफ़ी अच्छे से पक चुका है। गैस बंद कर देंगे और इसे निकाल लेते हैं। यहाँ पे जो चाशनी है उसमें काफ़ी अच्छा सा उबाल आ गया है। गैस बंद कर देते हैं और इसे एकदम ठंडा कर लेंगे। कभी भी गरम गरम चाशनी ढोकले के ऊपर ना डालें। यहाँ पे देखिए ढोकला एकदम सॉफ्ट और स्पंजी बना है। इसे अभी ये गर्म है, इसे ठंडा होने देते हैं। अब ये ठंडा हो चुका है और जैसे ये ये ठंडा हो जाता है, ये देखिए साइड्स को अपने आप छोड़ देता है। इसे पलट लेंगे इस तरह से और पलट के मैं इसे फिर से सीधा कर लूँगी और आपको कट करके दिखाती हूँ ये कितना स्पंजी बना है। ये देखिए इसमें आपको जाली दिख रही होगी बहुत सारी, तो ये बहुत ही ज़्यादा स्पंजी बनता है और गारंटीड है। इसे मैंने सीधा कर लिया है और इसे आपको मैं काट के दिखाती हूँ अंदर से कितना स्पंजी है। जितनी ज़्यादा जाली होती है ढोकले के अंदर, इसका मतलब वो उतना ही ज़्यादा स्पंजी बनता है। तो ये देखिए कितनी आसानी से कट रहा है। अगर आपका ढोकला स्पंजी नहीं बना होगा या फिर अंदर से कच्चा होगा तो जब आप इसके पीसेस काटेंगे तो वो बिखर जाएंगे और बहुत अच्छे से नहीं कटते हैं। इसे मैं इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लूँगी और आपको मैं इसे कट करके दिखाती हूँ। तीन चार पीस आपको दिखाऊंगी सारे ही, ताकि इसमें कितनी अच्छी जाली पड़ी है। तो ये गारंटीड रेसिपी है। ये देखिए आप इसके अंदर जाली देख सकते हैं कितनी बड़ी-बड़ी जालियाँ पड़ी हैं। इसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा स्पॉन्जी बनता है। जितनी ज़्यादा जाली पड़ेगी उतना ही ज़्यादा स्पॉन्जी आपका ढोकला होगा। ये देखिए जालियाँ आप देख सकते हैं। मैं और भी पीसेस आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए इसमें कितनी सारी जालियाँ हैं। जब इसमें हम चाशनी डालेंगे तो ये और फूल कर मोटा हो जाएगा। ये देखिए मैं इसको प्रेस करके भी दिखा रही हूँ किस, किस तरह से स्पॉन्ज की तरह ऊपर आ रहा है। ये देखिए सारे ही पीस में आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बड़ी-बड़ी जालियाँ पड़ी हैं। तो ये बहुत ही स्पॉन्जी बनता है, एकदम गारंटीड तरीका है। आप इसे ट्राई करिए। जिन लोगों से नहीं बनता है ढोकला तो वो इस तरीके से ट्राई कर सकते हैं। और अगर आप मुझे मेरा पुराना वाला तरीका देखना चाहते हैं जो लास्ट टाइम मैंने बनाया था, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स बॉक्स में डाल दूँगी, वो भी देख सकते हैं। यहाँ पे जो चाशनी है वो ठंडी हो चुकी है, तो अब इसके ऊपर हम इस तरह से चाशनी डाल देंगे। हमेशा कट करने के बाद चाशनी डालें ताकि वो अंदर तक चली जाए। इसमें काफ़ी सारी जालियाँ पड़ गई हैं जिसकी वजह से जो चाशनी है वो अंदर तक चली जाएगी। तो इस हम इस तरह से सारी जो चाशनी है वो इस तरह से बराबर डालेंगे।
ये देखिए जो जो ढोकला है वो सारी चाशनी को अच्छे से अब्जॉर्ब करता जा रहा है क्योंकि काफ़ी जालियाँ पड़ गई हैं और जो जाली है उसके अंदर जो चाशनी है वो भर जाती है और जिसकी वजह से ढोकला बहुत ही अच्छा लगता है। और अगर आपको लगे कि ढोकला सही से नहीं पी रहा है चाशनी को तो इस तरह से पीसेस को अलग अलग कर दीजिए ताकि चाशनी अच्छे से हर पीस में जाए। ये देखिए, इस तरह से अलग अलग कर देंगे तो ये बहुत अच्छे से चाशनी को अब्जॉर्ब कर लेगा। तो अब मैं और भी जो मेरी चाशनी बची हुई है वो भी इस तरह से ऊपर से डाल दूँगी। तो जहाँ भी मुझे लग रहा है कि जो ढोकला है वो सूखा हुआ है, उसमें चाशनी नहीं गई है, तो इस तरह से हम ये डाल देंगे और ये हमारा एकदम सॉफ्ट और स्पंजी जालीदार ढोकला रेडी हो गया है। ट्राई करिएगा, लिख के बताइएगा रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा।